हेलो फ्रेंड्स, अपने WordPress की वेबसाइट पे अगर आप AdSense का ऐड लगाते हो तो उसको किस तरह से प्लेस करना है ताकि आपके AdSense की अर्निंग जो है वो बिल्कुल डबल हो जाए। तो इस video में मैं इसी के बारे में बात करूंगा। तो चलिए चलते हैं अपने WordPress के डैशबोर्ड पे और देखते हैं कैसे हमें AdSense का एड्स लगाना है। तो यहाँ पे WordPress का डैशबोर्ड आपका भी कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आना है और आने के बाद आपको क्या करना है, प्लगइन्स पे चले जाना है और प्लगइन्स पे जा करके ऐड न्यू plugin पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं plugin पे आने के बाद आपको ऐड न्यू पे चले जाना है। ऐड न्यू पे आओगे तो यहाँ पे आपको ऑलरेडी ढेर सारे plugin दिख रहे होंगे। यहाँ पे आपको जो है वो ad inserter, ठीक है, एड्स इंसर्टर आपको लिख करके सर्च करना है, ठीक है। तो जैसे ही मैंने एड्स इन लिख करके यहाँ पे सर्च किया तो ये आप देख सकते हैं ये वाला जो plugin आपको सबसे पहला plugin आएगा ad inserter करके होगा, ad manager and AdSense ad. इसको आपको इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लेना है। इंस्टॉल करके जब आप एक्टिवेट कर लोगे, यहाँ पे आपको फिर सेटिंग पे आ जाना है और सेटिंग पे आने के बाद ये ad inserter यहाँ पे आपको दिखेगा, तो इसको आपको ओपन कर लेना है, ठीक। तो ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको ad inserter का इस तरह से डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको 16 ब्लॉक्स मिलते हैं। 16 ब्लॉक्स का मतलब आप जो है 16 एड सेटअप आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो जनरली हमें इतने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। और यहाँ पे आपको सिर्फ आपको करना क्या है कि आपको अपना ऐड कोड ला करके यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो ऐड कोड आपको कहाँ से मिलेगा, आपको अपने AdSense के एड्स पे चले जाना है और यहाँ पे आपने जो ऐड बाय यूनिट जो आपने लगाया होगा, इसमें आप रिकमेंडेड पे जाओगे तो यहाँ से आपको ऐड यूनिट मिल जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे किसी भी ऐड पे मैं क्लिक करूँगा तो वहाँ से हमको ऐड यूनिट मिल जाएगा। यहाँ पे कोड्स पे क्लिक करके यहाँ से ये कोड जो है वो आपको कॉपी कर लेना है, ठीक है। तो ऐड कोड यहाँ से आप कॉपी कर लोगे और फिर ला करके यहाँ पे पेस्ट कर दोगे, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली चीज़ ये है कि ब्लॉक वन है, ठीक है। पहले ब्लॉक में मैंने ये कोड पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे नीचे आपको कुछ यहाँ पे सेटिंग्स करने होते हैं। अब सेटिंग्स में क्या है कि जैसे ये देखिए, ये पोस्ट हो गया, होम पेज हो गया, कैटेगरी पेज हो गया, स्टेटिक पेज हो गया, सर्च पेज हो गया और टैग और आर्काइव पेज हो गया। तो आपको कौन-कौन से पेज पे आपको ऐड, ये वाला ऐड शो करना है वो आपको यहाँ से सेट करना है। तो मान लीजिए कि मैंने पहला जो ये ब्लॉक है इसका जो ऐड है वो मैंने पोस्ट पे सेट किया हुआ है, ठीक है। और कैसे सेट किया हुआ है तो यहाँ पे आपको ये इंसर्शन ये जो दिख रहा है तो इसको आप क्लिक करोगे तो आपको देखिए यहाँ पे अब बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि आपको कैसे शो कराना है। तो बिफोर पोस्ट शो कराना है, बिफोर कंटेंट शो कराना है, before paragraph, after paragraph, before image, after image, after content, after post, ठीक है। इस तरह से आपको इतने सारे मिल जाते हैं। फुटर हो गया, आफ्टर कमेंट हो गया, बिटवीन कमेंट हो गया, बिफोर कमेंट हो गया, तो ये आपको यहाँ से मिल जाता है। तो जैसे कि मैंने आफ्टर पैराग्राफ यहाँ पे शो किया, मतलब हर एक, हर पैराग्राफ के बाद आपको शो करना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने क्या शो किया, उसके बाद ये जो है नंबर मैंने डाल दिया। नंबर क्या डाला हुआ है, थ्री थ्री डाला हुआ है, मतलब हर तीन पैराग्राफ के बाद एक ऐड जो है वो शो करेगा, ठीक है। हर तीन पैराग्राफ के बाद एक ऐड यहाँ पे शो करेगा, इसका मतलब ये हो गया। तो इस तरह से आपको सेटअप करना है। और यहाँ अलाइनमेंट इसका क्या है, तो वो centre, left centre right, float left float right, ठीक है। तो ये चीज़ आपको मिल जाता है। तो ये आपको मैंने सेंटर कर दिया। अगर आपको फ्लोट का मतलब वो हो गया कि चिपका रहेगा ऐड जो है वो जो है जैसे जैसे स्क्रॉल करोगे वो फ्लोट होते जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। तो ये आपको यहाँ से सेटिंग कर लेना है। तो ये देखिए पहला मैंने पोस्ट पे लगा दिया, उसके बाद अब जैसे सेकेंड ब्लॉक में भी मैंने लगाया हुआ है, तो इस सेकेंड ब्लॉक में सेम एड कोड ये भी मैंने पोस्ट पे लगाया हुआ है, लेकिन ये किसके लिए लगाया हुआ है, बिफोर कंटेंट, यानी कंटेंट स्टार्ट होने से पहले, ठीक है। तो ये सेटिंग कर दिया। तीसरा जो है वो मैंने कहाँ लगाया हुआ है, तो ये भी मैंने पोस्ट पे लगाया हुआ है। और आफ्टर पैराग्राफ कितने, टेन पैराग्राफ के बाद, तो ये टेन पैराग्राफ टेन पैराग्राफ के बाद ये जो है वो शो करेगा, ठीक है। उसके बाद चौथा ऐड जो मैंने लगाया हुआ है वो आप देखोगे तो वो आफ्टर कंटेंट, यानी कंटेंट ख़त्म होने के बाद सबसे लास्ट में जो पैराग्राफ ख़त्म हो जाता है उसके बाद जो है सबसे मतलब कंटेंट आपके आर्टिकल के सबसे लास्ट में, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया। तो इस तरह से मैंने सेट किया हुआ है और ये सारे पोस्ट पे हैं। अगर आपको होम पेज पे लगाना है तो आप यहाँ से होम पेज सेलेक्ट कर दोगे, कैटेगरी पे लगाना है तो कैटेगरी पे पेज पे सेलेक्ट कर दोगे, टैग पे लगाना है तो ये सेलेक्ट कर दोगे, ठीक है। तो ये सारे जब सेलेक्ट कर दोगे तो वो उस सब पे दिखाएगा। लेकिन सबसे ज़्यादा हमें जो ज़रूरत होती है वो पोस्ट पे ज़रूरत होती है, इसलिए मैंने पोस्ट पे सबसे ज़्यादा लगाया हुआ है। पोस्ट पे मैंने चार ऐड यहाँ पर लगाया हुआ है और उन सबका यहाँ से मैंने सेट कर दिया है कि कहाँ कहाँ वो शो करना चाहिए, ठीक है। तो पहला जो है वो तीन पैराग्राफ के बाद, उसके बाद दूसरा जो है वो आपको बिफोर कंटेंट स्टार्ट होने से पहले, ठीक है। और तीसरा जो है वो दस पैराग्राफ के बाद, और चौथा जो है वो कितने के बाद, आफ्टर कंटेंट के बाद। तो इस तरह से मैंने लगाया हुआ है। इसी तरह से आपको यहाँ से अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना है कि आप क्या क्या मतलब किस तरह से ऐड लगाना चाहते हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो बिफोर पोस्ट है तो मतलब पोस्ट के पहले ही हो जाएगा, ठीक है। ये ज़्यादातर आपको जो है वो ब्लॉग पेज पे लगाते हैं। बिफोर कंटेंट का मतलब आपके आर्टिकल जो पोस्ट आपका स्टार्ट हो रहा है उसके पहले, बिफोर पैराग्राफ का मतलब आपका पैराग्राफ जो स्टार्ट हो रहा है उसके पहले, आफ्टर का उसके बाद, बाकी उसका नंबर ऑफ इंसर्शंस यहाँ पे आपको देगा जिसके हिसाब से आपको सेट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये बिफोर एक्सर्प्ट, एक्सर्प्ट का मतलब जैसे कि आपने होम पेज पे अगर लगाया हुआ है तो होम पेज पे जो आपका ब्लॉग जो कंटेंट दिखता है तो वो उसमें एक्सर्प्ट होते हैं, तो एक्सर्प्ट के पहले या फिर ब्लॉग पेज पे एक्सर्प्ट के पहले, उस तरह से, ठीक है। बिटवीन पोस्ट यानी दो पोस्ट के बीच में, ठीक है, दो पोस्ट जैसे कि ब्लॉग पेज पे, तो वो चीज़ आपको यहाँ से चेक करना है। मतलब ब्लॉग पेज का मतलब कैटेगरी और टैग आर्काइव या सर्च पेज, ये तीनों जो है वो ब्लॉग पेज के अंडर में आ जाएगा, ठीक है। होम पेज का मतलब जो है तो होम पेज पे ज़्यादातर ऐड नहीं होता है, ठीक है। अगर आप लगाना चाहो तो एक साइड बार लगा के या फुटर में लगा सकते हो, लेकिन सबसे ज़्यादा जो ऐड आपको लगाना होता है और जहाँ से अर्निंग आपकी डबल होती है वो होती है पोस्ट पे और कैटेगरी पेजेस पे। कैटेगरी पेजेस पे भी बहुत कम लोग आते हैं, सबसे ज़्यादा पोस्ट पे होता है, इसलिए आपको पोस्ट पे ही लगाना चाहिए। और कैसे लगाना चाहिए वो मैंने यहाँ पे बता दिया। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी और आपको ऐड किस तरह से लगाना है ये भी आपको पता चल गया होगा, ठीक है। तो, तो फ्रेंड्स इसी तरह से आपको ऐड लगाना है। और तो फ्रेंड्स आई इस वीडियो में इतना ही है, बाकी आपको किस तरह से ऐड लगाना है ये आपको पता चल गया होगा। और इसकी इस ad inserter के थ्रू अगर आप अपने WordPress पे ऐड लगाते हो तो आपकी अर्निंग डबल हो जाएगी। जब से मैंने भी ऐड लगाया हुआ है मेरी भी अर्निंग जो है वो डबल हो चुकी है, इसीलिए आपको ये जो है ad inserter का यूज ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे आप ad inserter का यूज़ कर लोगे और जो जो ये चीज़ें मैंने यहाँ पे बताया इसका आप ध्यान रखोगे तो आपका ऐड आराम से जो है वो आपके वेबसाइट पर पोस्ट हो जाएगा। आपको और कोई भी चीज़ करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो वो सारे चीज़ आप यहाँ से कर लोगे। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी और आपको किस तरह से अपने पोस्ट के बीच में ऐड लगाना है ये आपको पता चल गया होगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, और कोई भी प्रॉब्लम होती है तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो चलिए मिलते हैं अपना नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।